इस वीडियो में मैं आपको उताने वालों फ्रेंड्स कि आप Redmi 9 मॉयलफोन में आप जो है Control Center मतलब Notification Control Center को आप Change कैसे कर सकते हैं यह जो आपका होता है Notification Control Center इसको आप Change कैसे करेंगे चलिए मैं आपको बता देता हूँ तो इसके लिए देखिए आपको क्या करना होगा, Redmi 9 मॉयलफोन के सेटिंग में जाना है और सेटिंग में जाकर नीचा आना है, नीचा आने पर आपको इन डिस्प्ले का Option मिलता है आप यहाँ पर click करेंगे फिर इसमें नीचा आएंगे नीचा आने पर आपको option मिलता है control center and notification का इस पर click करेंगे इसमें नीचा आएंगे तो आपको एक option मिल जाता है देखिए huge new control center का आप इस setting को देंगे enable कर आपका control center change हो जाएगा तो आप आप यहाँ पर देख सकते है control center ब यूज कर सकते हैं Redmi 9 वाल में वीडियो पसंद आया है लाइक करके चैनल को subscribe जरूर करिएगा